गुदमॉणिंग फ्रेंड़्स वेल्कम टु टीचिंग गरूप तो आज की टॉपी में बात करेंगे हम क्लासिफिकेशन ओफ कोडिग सिस्टेm के बारे में कि कोडिआग सिस्टेm क्यों ग्यूर्त पड़ते हैं कासी क्लाइसिफाई कर सकते हैं कोडिआग को हमें Coding करने के जूद पड़ेगी, क्योंकि हमें कैसे पते लेगा कि ये वाला जो पार्ट है ये इस फैम्ली में रखा हुoul है. तो हमें उसके लिए क्या करना पड़ेगा, जो भी हमारे पार्ट सुथे हैं, उनके पर coding करने पड़ेगी part family के हमें coding करने पड़ेगी तो coding तीन तरीके से basically एक होता है monocode और hierarchical दूसरा होता है chain attribute और polycode बोलते हैं तीसरा होता है hybrid और mixed code इसको बोला जाता है तो हम monocode से start करेंगे और hybrid पर खतम करेंगे जो कि mixed code होता है कि कैसे कैसे ये code है हो काम करते है और code में क्या कुछ होता है तो पहले अगर हम monocode की बात करें monocode क्या है यह measure करता है हर एक character code depending upon the previous character यानि जो previous character होता है उसकी हर एक character के उपर यह उसकी measuring करता है देखे example ऐसे हम आपको समझाते है देखे monocode में क्या होता है rational number होते है monocode के बाद rational number आते है या फिर prismatic number आते है ठीक है rational number में आगे होता है has all या फिर no whole प्रिस्मेटिक में भी सेम होता है has all या फिर no whole तो यह किसके अंदर आ जाते है यह सब आ जाते है monocode के अंदर इनको हम अलग लग नाम दे देते हैं जैसे यह monocode है इसको हम दे दिया rational को m1 prismatic को m2 उसके बाद है जो has all इसको दे दिया h10 no whole h11 has all आगे फिर से आगया इसको दे दिया h20 आ फिर no whole को दे दिया h21 ठीक है ऐसे हम इसको क्रेक्टर वाइस इसको नाम हम दे देते हैं उसके बाद अगर हम बात करें हम ने चैन की उसके बाद चैन ने हमने बात कि दिना तीन तरह के होते हैं एक होता है हमारे पास monocode उसके बाद चैन ए अट्रिवट और polycode उसके बाद है hybrid और mixed code तो chain के अंदर हम क्या करते हैं इसके अंदर हम multicode each digit is independent of the previous digit यानि कि जो हार एक digit होता है वो independent होता है अपने previous digit का जो उपर वाला था वो dependent रहता है previous digit के उपर मगर यह क्या है यह independent रहता है previous digit के उपर यह multicode होता है multicode देखिए example a rational में क्या a 1 3 2 multicode है क्योंकि alphabet भी है और एक numerical value भी है इन्हें alphabet और numerical हो गया यह और उसके बाद है then b prismatic है b 2 3 2 यह independent है यह a यह b है एक दूसरी के पर यह dependent नहीं है ठीक है जैसे फर्स्ट वाल अगर हम बात करें एक इसको बिलोंग करता है वो diameter है और दूसरा के है दूसरा एक दूसरा के दूसरा के वो क्या बिलोंग करता है स्केर है यानि कि diameter और स्केर देखिए दोनों के अलग अलग है diameter अलग होता है स्केर अलग होता है यानि कि एक दूसरे के independent है तीसरा था hybrid hybrid का है दोनों का mixture होता है monocode का और polycode का दोनों के mixture को बोलते हैं hybrid तो यह थे हमारा आज का topic जिसमें हमने देखा कि कौन-कौन से इसमें code होते हैं basically हमने 3 code पड़े classification of coding system यहने के part families को जब हम divide करते हैं अलग-अलग part families में divide करते हैं तो उसको हम कैसे number कैसे sign करते हैं उसके बारे में ने देखा कि हम 3 तरह से number sign कर सकते हैं monocode chain code या फिर hybrid जो mixed होता है दोनों का आई होप आपको वीडियो अच्छा लगाओ thank you वीडियो देखने के लिए और जाद अपडेट वीडियो के लिए आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक जरूर कीजिए thank you